आज मैं बनाने जा रही हूँ डोसा चीला। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी और बहुत ही कम टाइम में बन करके तैयार हो जाता है। तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल, उसमें डाला है चावल आटा एक कप। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसे एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, मैंने यहाँ पर बैटर बना लिया। आप देख सकते हैं इसका जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो इसको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो लीजिए, आधा घंटा हो गया है। अब हम इसे रेस्ट करने के लिए जब रखते हैं तो इसका जो पानी है ऊपर आ जाता है और जो आटा है नीचे में जम जाता है। तो हमें इसे फिर से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर तवा गर्म हो गया है, मैंने तवे में ऑयल लगाया है और जब हम बैटर को फैला लेंगे। अब हम इसे ढक देंगे, कवर कर देंगे और हमें इसे एक मिनट तक पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है, हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो जो चीला डोसा है जल जाएगा। अब एक मिनट हो गया है, अब हम इसे चेक कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे आप बीच में भी चेक कर सकते हैं। तो लीजिए, ये पूरी तरह से निकल गया है, हम इसे पलट लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छे से सीखा है हमारा चीला डोसा, बहुत ही क्रंची है खाने में ये। तो इसी सेम प्रोसेस से मैंने दूसरा चीला डोसा भी सेक लिया है। अब ये है जो बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इसे टमाटर की चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे मैंने डोसे की तरह फोल्ड किया है। तो आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब व शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट।